बेमेत्रा में एक युवक सहित परिवार के नौ सदसे फूड पॉईजनिंग के हुए शिकार इलाज जारी पूरा मामला बेमेत्रा जिले के चौकी चंदनू अंतरगत ग्राम कमरिया का है जहां एक ही परिवार के नौ सदसे फूड पॉईजनिंग के शिकार हो गए जिसमें 48 वर्षी युवग वबच्चे शामिल हैं जिसे गंभीर हालत में जिलास पताल में भरती कराया गया जहां उपचार जारी है गौरतलब हो कि ग्राम कमरिया के एक पटेल मरार परिवार में घर के बड़े बुज़र्ग की मुरत्ती हुई है इस शोक कारेकरम के चलते परिवार के सबी सदस्यों ने रातरी में सामोही क्रूप से परिवार एक भूच किया था जिसके बाद तड़के सुबह एक के बाद एक परिवार की सदस्यों को पेट दर्द और उल्टी दस्थ होने लगी जिसे परिजनों ने आनन्फन में 108 की मदद से मरीजों को जिलास पताल में भरती कराया गया जहां मरीजों का उपचार चल रहा है वहीं उपचार पश्चात मरीजों की स्थिर बताई जा रही है बच्चा मनलग दस्थ सुबे हमारी घर में कारिया है हमारी भया खत्र में मिला तो सब करिवार में के जगन खना बना के खाए हैं तो रात में खाए हैं तो सुबे पांच बजे पांच बजे दस तो हुई जगन लाए हैं और पेट भी रहा हैं सबेटी हैं धिरी धिरी ऊच्री पारी सब के दर्दा चलू हो गए हो कर बाद हमने देखें तो गुला के गाड़ी यहां देमे तरह लाए हैं के जगन हुआ थे नौ जगन अभी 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 हो द्वेइव अदोब गुत खार भी यहां वीरा जोट लाए हैं हुआ है था लाए हैं